हेलो फ्रेंड, मैं दीपक उपाध्याय स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनालिसिस ऑफ स्टॉक्स। तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं State Bank of India share का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं State Bank of India के स्टॉक में फिर से सपोर्ट जनरेट हुआ पाँच सौ साठ रुपए पे। यहाँ से स्टॉक तेजी करते हुए ऊपर भी गया, लेकिन फिर से हम देख रहे हैं पिछले दो दिनों से हल्की फुल्की यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड आगे हमें यहाँ पर क्या डिसीजन लेना चाहिए इस पर हम करने वाले हैं चर्चा। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा आपके सामने यहाँ पर जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह डे कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट करते हुए आपको शो कर रही है। जब से स्टॉक पाँच सौ को क्रॉस करता है, यहाँ पर आप देखिएगा, ये देखिए जहाँ स्टार्टिंग है, जहाँ कर्सर है वहां पर ध्यान दीजिए, और पाँच सौ रुपए के ऊपर स्टॉक गया। ऊपर कहाँ तक गया तो लगभग लगभग अगर आप देखें तो पाँच सौ पचास रुपए के ऊपर तक हमें स्टॉक जाता हुआ दिखाई दिया। एक बार फिर करेक्शन होता है, लगभग लगभग पाँच सौ रुपए तक स्टॉक यहाँ पर हमें आता हुआ दिखाई दिया और सपोर्ट जनरेट किया। ये देखिएगा फिर से स्टॉक के अंदर आती है तेजी और ये तेजी स्टॉक को ऊपर लेकर के गई। कहाँ तक की तेजी हमें दिखाई दी, लगभग लगभग पाँच सौ अस्सी रुपए तक। फिर से स्टॉक में हो जाती है गिरावट और पाँच सौ बीस रुपए तक गिरने के बाद ये देखिएगा पाँच सौ बीस रुपए तक स्टॉक गिरा, फिर से तेजी आई और ये तेजी स्टॉक को छह सौ बीस रुपए तक लेकर के चली गई। ये देखिए छह सौ बीस पे स्टॉक गया, फिर से हल्की फुल्की गिरावट यहाँ पर देखने को मिली और फिर तेजी आती है। कहाँ तक की तेजी, छह सौ बीस रुपये तक की। ये देखिएगा यहाँ पर अब अगर बात करें तो पाँच सौ साठ रुपये से लेकर के छह सौ बीस रुपये के बीच में स्टॉक यहाँ पर ट्रेड करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। ये देखिएगा, लेकिन फाइनली हमने देखा इस रेंज में चलते हुए भी, अब आप देखिएगा जो पाँच सौ साठ वाली ब्लू लाइन है ये यहाँ तक स्टॉक आया और यहाँ पर ब्रेक डाउन कर गया। ये देखिए, और ब्रेकडाउन जब हुआ तो स्टॉक एक बार फिर से अपनी पुरानी रेंज पाँच सौ रुपये से लेकर के पाँच सौ साठ के बीच में आ गया और यहाँ पर सपोर्ट कहाँ जनरेट हुआ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सपोर्ट कहाँ पर आया है, पाँच सौ रुपये पे। ये देखिए पाँच सौ पे सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक में फिर तेजी आई और तेजी से स्टॉक पाँच सौ साठ जाता है, फिर गिरावट करता है, फिर तेजी आती है पाँच सौ साठ रुपये के आसपास जाने के बाद, फिर गिरावट होती है कहाँ तक की, पाँच सौ रुपये तक की। अब जो रेंज है वो साठ पॉइंट की पाँच सौ रुपये से लेकर के पाँच सौ साठ इस बीच में स्टॉक चल रहा है। लेकिन अब आप देखिए फिर से ब्रेकआउट हुआ, यहाँ आप देखिएगा यहाँ कर्सर पे यहाँ आपको ब्रेकआउट दिखाई दिया किस रेंज पे, पाँच सौ साठ रुपये पे। ये जो ब्लू लाइन है पाँच सौ साठ पे है, यहाँ ब्रेकआउट हुआ, स्टॉक ऊपर गया छः सौ रुपये तक, फिर से गिरावट की। अब सपोर्ट देखिए कहाँ पर आ रहा है, जो ये रेड लाइन है ये दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पे सपोर्ट लेकर के स्टॉक फिर ऊपर जाता है छः सौ बीस रुपये तक। ये देखिएगा फिर से स्टॉक में गिरावट देखने को मिली और स्टॉक नीचे कहाँ तक आया तो हमने देखा स्टॉक फिर से पाँच सौ साठ रुपये पे हमें देखने को मिला। ये देखिएगा फिर से स्टॉक के अंदर आपको हल्की फुल्की तेजी दिखाई दी। ये देखिए, और फिर से स्टॉक के अंदर आपको नीचे की तरफ आकर के सपोर्ट लेते हुए स्टॉक दिखाई देता है। कहाँ पर सपोर्ट लिया तो आप देखेंगे पाँच सौ साठ पर पिछले ही दो दिनों में यहाँ पर आप देखेंगे पाँच सौ पर सपोर्ट लिया और वापस स्टॉक हल्का फुल्का तेजी कर रहा था, लेकिन यहाँ पर फिर पिछले दो दिनों से हल्की फुल्की गिरावट दिख रही है। लेकिन फिर मैं आपको रिकमेंड करूंगा यदि आपने बाइंग किया है या बाइंग का सोच रहे हैं डेफिनेटली बाइंग कर सकते हैं। नीचे की तरफ आपको पाँच रुपये तक का स्टॉप लॉस रखना होगा और ऊपर की तरफ छः सौ बीस रुपये आपका यहाँ पर टारगेट रहने वाला है। ये देखिएगा, यह है शॉर्ट टर्म का। लॉन्ग टर्म की बात करें, बिना स्टॉप लॉस के आप एंट्री कर सकते हैं। यदि स्टॉक नीचे आता है पाँच सौ रुपये तक भी गिर जाएगा, तब आप यहाँ पर एवरेजिंग कर सकते हैं अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप जाना चाहते हैं तो। फ्रेंड अभी आपको क्या डिसीजन लेना है, अगर होल्ड किया है होल्डिंग कंटिन्यू रखिए, शॉर्ट टर्म के लिए होल्डिंग कंटिन्यू करना है तो नीचे की तरफ पाँच सौ पचास रुपये पर आपको डेडलाइन रखना होगी, ऊपर की तरफ टारगेट एज इट इज छः सौ बीस रहेगा। और यदि लॉन्ग टर्म का व्यू है तो कोई भी स्टॉप लॉस न रखते हुए छः सौ बीस के टारगेट के लिए आप यहाँ पर जा सकते हैं। और यदि स्टॉक ज़्यादा गिर जाता है तो पाँच सौ रुपये पर क्वान्टिटी को एक्यूमुलेटेड आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो फ्रेंड ये था हमारा technical view State Bank of India share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.